Welcome friends, Abhyas online class के इस नए वीडियो में मैं कृष्णा आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों हम लोग तैयारी कर रहे हैं टीटी एग्जाम की, जिसमें मैथमेटिक्स के क्वेश्चन पूछा जाता है। मैथ्स को दोस्तों सरल ट्रिक से समझने के लिए वीडियो को लगातार मैं लाते रहता हूं, तो इसी वीडियो का ये सातवां पार्ट है। अगर आप मेरे पूरे छः पार्ट नहीं देखे हो तो मेरे डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे रखा है, वहाँ पर जा करके आप वो पूरे छः पार्ट आसानी से देख सकते हो। दोस्तों मैं इस वीडियो में बहुत आसान ट्रिक बताने वाला हूँ, जिससे आप जो है मात्र पच्चीस से तीस सेकेंड के अंदर आप जो है आंसर ला लोगे और जो है आपका क्वेश्चन का जो है दोस्तों कवर करने में बहुत ही आसानी होगी। तो वीडियो पर बने रहिए। चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया जरूर सब्सक्राइब कर लो, नोटिफिकेशन बेल आता है दोस्तों उसको भी ऑन कर लीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा आज का ये वीडियो।
रेड बटन पर क्लिक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लें मेरे वीडियो सबसे पहले देखने।
तो दोस्तों पहला क्वेश्चन देख लेते हैं। एक 280 मीटर लंबी ट्रेन है, तिरसठ किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से एक खंभे को कितने समय में पार करेगी। यहाँ पास जो है दोस्तों सिंपल फार्मूला यूज़ करके हम लोग इसको बनाएंगे और ये जो है इसका आंसर आप डेफिनेटली आसान तरीके से निकाल लोगे और आपको क्वेश्चन भी समझ आ गया होगा। ट्रेन की लंबाई दिया हुआ है, चाल दिया हुआ है, हमें किसका मान निकालना है, समय का मान निकालना है। हमको जो फार्मूला पता है दोस्तों, चाल बराबर हम लोग क्या पढ़े हैं, दूरी बटे समय, डिस्टेंस अपॉन क्या हो जाएगा आपका टी। ठीक है, तो जो चाल है वो स्पीड जो है दोस्तों हमें उसका मान दिया हुआ है, चाल का मान कितना दिया है तो मान को पुट कर देते हैं, ये दिया हुआ है तिरसठ और बराबर ये हो कितना हो जाएगा तिरसठ बराबर डिस्टेंस कितना दिया है 280 मीटर, तो इसको कर देते हैं 280 अपॉन टी का मान निकालना है, तो ये क्या हो जाएगा अपॉन टी। जब दोस्तों पक्षांतर करेंगे इसको तो टी इधर आ जाएगा और तिरसठ जो है कहाँ आ जाएगा, नीचे आ जाएगा, तो ये हो जाएगा दो सौ अस्सी बटे तिरसठ। ठीक है, तो मैं इस डायरेक्ट उसको लिख रहा हूँ दोस्तों दो सौ अस्सी बटे तिरसठ, तो क्या हो जाएगा ये दो दो सौ अस्सी बटे हो जाएगा तिरसठ। लेकिन हमको पता है कि यहाँ पास किलोमीटर प्रति घंटे में दिया है, लेकिन और ये जो दूरी दिया है वो कितना दिया है, मीटर में दिया है, तो हम लोग जो स्पीड जो है उसको किस में कन्वर्ट करेंगे, मीटर प्रति सेकंड में कन्वर्ट करेंगे। तो जब भी दोस्तों किलोमीटर जो दिया रहता है किलोमीटर प्रति घंटा, उसको हम लोग जब भी कन्वर्ट कर देते हैं तो उस स्पीड को किससे गुणा कर देते हैं, पाँच बटे अट्ठारह से गुणा कर देते हैं। अब यहाँ पर सॉल्व करने के लिए दोस्तों जब अट्ठारह को हम लोग ऊपर ले जाएंगे तो ये किस में चला जाएगा, दो सौ अस्सी के गुणा में चला जाएगा। तो चलिए इसको मैं ऊपर में लिख देता हूँ अट्ठारह को, तो हमें सॉल्व करने में और आसानी होगी। ठीक है, तो क्या कर देता हूँ गुणा अट्ठारह। ठीक है, अब ये पाँच से कट रहा है, पाँच एकम पाँच, पाँचम पच्चीस, ठीक है, बचा कितना तीन, पाँच पाँच छः का हो गया तीस। ठीक है, तो यहाँ पास बचा छप्पन और यहाँ पास है अठारह, तो ये दोस्तों ये भी जो है किससे कटेगा, अठारह और तिरसठ तीन से कटेगा, तो क्या हो जाएगा तीन दूनी छः, तीन एकम तीन, तीन छः का क्या हो जाएगा अठारह, फिर ये भी कट रहा है किससे, तीन से, तीन सत्ते इक्कीस, और ये हो जाएगा तीन दूनी छः, और ये छप्पन और सात भी कट रहा है, सात एकम सात, सात अट्ठी छप्पन, हमारे पास क्या बचा, आठ बचा है और दो बचा है, तो आठ दूनी क्या हो गया सोलह। तो दोस्तों सोलह सेकंड में क्या होगा, वो ट्रेन जो है तिरसठ किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से जो जा रहा है, मात्र सोलह सेकंड में दो सौ अस्सी मीटर लंबी ट्रेन जो है खंभे को पार कर लेगा, ठीक है। तो सोलह सेकंड में क्या होगा दोस्तों, जो है इस खंभे को पार कर लेगा। सोलह कौन सेकंड जो है कौन सा ऑप्शन में दिखाई दे रहा है, सी ऑप्शन में दिखाई दे रहा है, तो सी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। उम्मीद करता हूं दोस्तों क्वेश्चन अच्छी तरीके से आपको समझ आ गया होगा और इसको और भी बताने की जरूरत नहीं है दोस्तों। इसमें सिंपल जो है चाल बराबर दूरी बटे समय में आपको मान में पुट करना है। अगर दोस्तों इसमें समय का मान दिया रहता तो समय की जगह हमको 16 सेकंड डाल देते, और अगर दूरी का मान निकालना रहता तो दूरी की जगह डी मान लेते हैं, ठीक है। उसी तरीके से अगर स्पीड निकालना होता तो चाल बराबर दूरी बटे समय, तो दूरी का मान 280 रख देते और समय का मान क्या निकाल रख देते 16 सेकंड, तो हमें क्या मिल जाता जो है ये मिलता, वो किस में मिलता दोस्तों, मीटर प्रति सेकंड में मिलता, लेकिन हमको किसमें निकाल कन्वर्ट करते हैं उसको किलोमीटर प्रति सेकंड में, किलोमीटर प्रति घंटे में कन्वर्ट करेंगे तो तिरसठ आ जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन आपको समझ आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, ऊँट के एक झुंड का एक बटे चार जंगल में देखा गया, ठीक है। झुंड के वर्गमूल का दोगुना पहाड़ों पर चला गया, शेष पंद्रह ऊँट नदी के किनारे देखा गया, ठीक है। बताएं कुल ऊँटों की संख्या कितना है, ठीक है। क्वेश्चन आपको समझ आ गया। ऊँट का एक झुंड है दोस्तों जिसमें से एक बटे चार जो है जंगल में देखा गया, झुंड के वर्गमूल का दोगुना, ठीक है, यहाँ पर ध्यान दीजिए, वर्गमूल का दोगुना पहाड़ों पर चला गया, ठीक है, कितने का, उस पूरे झुंड का, ठीक है। शेष कितना बचा उसके पास, पंद्रह ऊँट जो है नदी के किनारे देखा गया। कितना देखा गया, पंद्रह ऊँट जो है नदी के किनारे देखा गया। तो दोस्तों इतना लंबा क्वेश्चन है, इसको सॉल्व करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, अलग एक्स वाई मान करके बनाएंगे तो काफ़ी लंबा बनेगा। तो इसको हम लोग क्या कर देते हैं, गो टू ऑप्शन मेथड का यूज़ कर देते हैं, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर जो है पहला ऑप्शन को लेते हैं साठ। तो दोस्तों साठ का क्या होगा, एक बटे चार, तो साठ का एक बटे चार क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा चार एकम क्या हो जाएगा, ये चार हो गया, बचा कितना दोस्तों, चार पंचे बीस, तो ये क्या हो जाएगा पंद्रह आएगा, ठीक है। साठ का एक बटे चार भाग कितना आया, पंद्रह, ठीक है। तो उसी तरीके से अब दोस्तों इसमें क्या बोल रहा है कि झुंड के वर्गमूल का दोगुना, तो दोस्तों साठ का जो है वहाँ अगर हम लोग वर्गमूल निकालेंगे किसका, साठ का अगर हम लोग वर्गमूल निकालते हैं तो किस में आ जाएगा दोस्तों, दशमलव में आएगा, ठीक है। तो दशमलव में जो कि आना जो है इसमें संभव नहीं है, ठीक है। ऊँट का मान जो है दोस्तों दशमलव में आएगा क्या, कि ऊँट की संख्या अगर है तो पाँच दशमलव छः, पाँच दशमलव के बाद जो भी संख्या हो तो दशमलव में हो सकता है क्या, नहीं हो सकता। लेकिन अगर वर्गमूल अगर साठ का निकालते हैं तो दशमलव में आ रहा है, तो ये ऑप्शन जो है दोस्तों नहीं होगा, ठीक है। उसी तरीके से हम लोग क्या करते हैं, बीस है उसको करके देख लेते हैं दोस्तों। झुंड का जो है पहले इसका वर्गमूल निकाल लेते हैं, तो वर्गमूल अगर निकालते हैं तो क्या हो जाएगा, रूट बीस, तो इसका मान भी जो है दोस्तों दशमलव में ही आएगा, ठीक है ना, क्योंकि ये क्या है एक वर्गमूल संख्या में नहीं आता है, तो ये क्या हो जाएगा, इस ये भी ऑप्शन नहीं होगा। अगर हम लोग तीसरा ऑप्शन देखते हैं दोस्तों छत्तीस, तो छत्तीस क्या हो जाएगा, रूट छत्तीस लिखते हैं तो इस ये हल होता है और इसका आंसर कितना आता है छः, तो जो एक, एक क्या है पूर्ण संख्या के रूप में आता है। तो ये क्या हो जाएगा, सी ऑप्शन जो है इसका जो है आंसर होने की संभावना है। लेकिन जो चौथा ऑप्शन है उसको भी देख लेते हैं। चौथा ऑप्शन जो है दोस्तों बहत्तर, तो बहत्तर भी पूर्ण वर्ग के रूप में आता है क्या, नहीं आता, तो ये भी क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी भी गलत हो जाएगा। तो दोस्तों ऑप्शन सी जो है पूरी तरीके से वर्गमूल में आ रहा है। तो हम लोग क्वेश्चन को एक बार फिर से सेटिस्फाई करने के लिए क्वेश्चन को सॉल्व कर लेते हैं। दोस्तों उस झुंड में कुल जो है कितना है, छत्तीस है, छत्तीस में से एक बटे चार कहाँ गए हैं, जंगल की ओर चले गए हैं, ठीक है। तो छत्तीस का एक बटे चार कितना हो जाएगा दोस्तों, ये हो जाएगा चार एकम चार, चार चार क्या हो जाएगा दोस्तों, चार निया हो जाएगा छत्तीस। तो यहाँ पास क्या आ जाएगा नौ, तो नौ जो ऊँट है वो कहाँ चले गए हैं, जंगल की ओर चले गए हैं। अब झुंड के वर्गमूल का दोगुना, तो इसका जो है दोस्तों वर्गमूल का दोगुना, ठीक है। तो हम लोग इसका वर्ग निकालें, वर्गमूल का दोगुना, तो रूट छत्तीस है, इसका रूट कितना हो जाएगा दोस्तों छः, और इसका दुगुना कितना हो जाएगा छः गुना दो मतलब बारह, ठीक है। ये कहाँ चले गए, पहाड़ों पर चला गया। अब शेष ऊँट जो है पंद्रह ऊँट जो है नदी के किनारे देखे गए हैं। कितना ऊँट को नदी के किनारे देखा गया है दोस्तों, पंद्रह ऊँट को नदी के किनारे देखा गया है। तो बताएं कुल ऊँट की संख्या कितनी है। तो दोस्तों हम लोग क्या कर रहे हैं, ऑप्शन को लिए हैं, तो ये क्वेश्चन क्या है पूरी तरीके से सेटिस्फाई कर रहा है। तो क्या करेंगे, ये जो सी ऑप्शन जो है वही जो है सही आंसर होगा और कुल ऊँट की संख्या कितना हो जाएगा, सी हो जाएगा, ठीक है। तो आगे इसको सॉल्व करने की ज़रूरत नहीं है, जब क्या होता है आंसर जो है सेटिस्फाई हो रहा है तो ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। एक नल जो है एक टंकी को क्रमशः चार घंटे तथा तीन घंटे में भर सकता है। एक तीसरा नल जो है उसे छः घंटे में खाली कर देता है। यदि तीनों नल एक साथ खोल दिया जाए तो क्रमशः टैंक भरने में कितना समय लगेगा। तो दोस्तों एक टैंक है उसको भरने के लिए दो नल लगा हुआ है, एक क्रमशः कितने घंटे में, चार घंटे में, दूसरा जो है तीन घंटे में भर रहा है। तीनों तीसरा जो नल है उसको क्या करता है, छः घंटे में खाली कर देता है। तो जब सभी को एक साथ मिला करके स्टार्ट कर दिया जाता है तो टंकी को भरने में कितना समय लगेगा, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों हम लोग देख लेते हैं, इसके लिए जनरली तौर पर हम लोग जो यूज़ करते हैं वो क्या होता है, कोई भी जो नल है वो क्या क्या हो रहा है, एक तो एक बटे चार में भरेगा, ठीक है, और दूसरा क्या हो जाएगा एक बटे तीन में भरेगा, ठीक है। इसको ऐसा मानना है आपको नल के बारे में है तो इसको क्या करना है, जस्ट पलट देना है। और जो है एक बटे छः में क्या कर देता है, उसको खाली कर देता है। तो हम लोग क्या करेंगे, इस इक्वेशन को मान को निकालेंगे, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, इन सभी को अगर हम लोग एलसीएम निकालते हैं दोस्तों चार तीन छः का, तो कितना आएगा, वो आएगा बारह, ठीक है। तो चार को आप अब अंश को क्या कर देते हैं, बराबर कर देते हैं, तो क्या हो जाएगा चार तिया बारह, ये हो गया थ्री प्लस कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा तीन ये हो जाएगा आपका चार और ऊपर में जो है दोस्तों वो क्या हो जाएगा छः दूनी बारह। तो जब हम हम लोग इसको क्या कर देते हैं, जब सॉल्व करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, अंश जो है पाँच बट्टे बारह, ठीक है। जब पाँच बटे बारह आया तो हम लोग क्या करते हैं, इसको पलट देते हैं, ठीक है। पलटेंगे तो क्या हो जाएगा, ये बारह बटे पाँच हो जाएगा। क्या हो जाएगा, बारह बटे पाँच। चलिए इसको मैं लिख देता हूँ, कितना है बारह बटे पाँच, और यही बारह बटे पाँच क्या है अब आंसर होगा, ठीक है। तो इसमें हम लोग इसको पूरा कटा लेते हैं तो क्या हो जाएगा, पाँच दूनी दस बचा कितना दो, दशमलव लगा देंगे तो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा जीरो, पाँच चौके बीस, तो दो दशमलव चार घंटे में क्या हो जाएगा, उस टंकी को भरने में समय लगेगा। तो ये दो बटे चार कौन सा ऑप्शन में दिखाई दे रहा है, ए ऑप्शन में दिखाई दे रहा है, तो ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो चलिए एक बार क्वेश्चन को मैं फिर से समझा करके दोस्तों फिर से सॉल्व करवा देता हूँ, ताकि आप जो है डाउट हो जो हो वो क्लियर हो जाएगा। इसमें दो नल लगा हुआ है जो क्या करता है, भरने का काम करता है, उसको क्या मानना है, एक बटे चार और एक बटे तीन, क्योंकि दोनों भर रहे हैं इसलिए हम लोग दोनों को जोड़े, लेकिन एक जो है उसको निकाल रहे हैं तो क्या कर देंगे, एक बटे छः को निकाल देंगे। अब क्या करेंगे, बस इसको सॉल्व करना है। हम लोग क्या करें स्टार्टिंग में उसको उल्टा माने हैं ना, तो हम लोग इसको फिर से बाद में सीधा करेंगे, लेकिन सीधा कब करेंगे, जब उसको सॉल्व कर लेंगे तब, ठीक है। तो एक बटे चार है तो एक बटे चार पूरे का एलसीएम निकालें तो कितना है, बारह आया। तो हम लोग इसको जब एलसीएम को बराबर करेंगे तो क्या हो जाएगा, एक में हो जाएगा थ्री प्लस ये हो जाएगा फोर माइनस टू। जब ऊपर को सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा पाँच बटे बारह, ठीक है। जब इसको सॉल्व किए तो क्या आया, पाँच बटे का बारह का बारह। जब दोस्तों हम लोग यहाँ पास पलटी किए है ना, एक मतलब जो है इसमें चार घंटा दिया था उसको एक बटे चार लिखे, तीन दिया था उसको एक बटे तीन लिखे, छः दिया था उसको एक बटे छः किए, तो अब उसको क्या करना है, फिर से पलट देना है। तो ये क्या हो जाएगा, बारह बटे पाँच हो जाएगा। जब इसको काटेंगे तो कितने बार में कटेगा दोस्तों, दो दशमलव चार बार में कटेगा, और ये दो दशमलव चार घंटे में क्या होगा, वो टंकी भराएगा। तो उम्मीद करता हूँ इस तरह के प्रश्न आएगा तो आप। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। ए बी सी की वर्तमान आयु का योग नब्बे वर्ष है। छः वर्ष पहले इसकी आयु में एक अनुपात दो अनुपात तीन का अनुपात था। सी की वर्तमान आयु ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पास तीन जो है व्यक्ति हैं ए बी सी, और इन तीनों के आयु का जो योग है दोस्तों कितने के बराबर है, नब्बे वर्ष के बराबर है। मतलब आप इसको लिख सकते हो A plus B plus C बराबर नब्बे वर्ष, ठीक है। तो यहाँ पर क्या बोला है, छः वर्ष पहले, तो इनमें क्या करेंगे, सभी में छः छः वर्ष कम करेंगे, एक ही में तो नहीं कर सकते ना दोस्तों, क्योंकि क्या होगा, तीनों के तीनों जो है पहले छः वर्ष कम करेंगे तभी तो क्या होगा, वो मान सेटिस्फाई होगा, जो कि क्या होगा, रियल में होगा। तो यहाँ पर क्या करेंगे, ए में भी छः वर्ष कम करेंगे, बी में भी छः वर्ष कम करेंगे, सी में भी छः वर्ष कम करेंगे, तो क्या हो जाएगा, छः एकम छः, छः दूनी बारह, छः तीन अठारह, तो अठारह वर्ष क्या होगा, दोनों में तीनों में क्या कर देंगे, कुल योग का कम कर देंगे। तो यहाँ पास जो है नब्बे में से अठारह घटा देंगे तो क्या हो जाएगा, यहाँ पास जो है दस में से आठ गया दो, और यहाँ पास क्या बचा आठ, आठ में से एक गया दोस्तों सात, तो बहत्तर वर्ष जो है दोस्तों उन जो है तीनों का योग रहा होगा छः वर्ष पहले। ए बी सी के तीनों योग कितना है, बहत्तर होगा। कितना, कब, जब छः वर्ष पहले। लेकिन उस समय जो उसका अनुपात कितना में अनुपात था, एक अनुपात दो अनुपात तीन। तो दोस्तों एक अनुपात दो अनुपात तीन में था, तो कुल अनुपातों का योग कितना होगा दोस्तों, कुल अनुपात कितना होगा, सभी को जोड़ देते हैं, एक अनुपात दो अनुपात तीन, तो क्या हो जाएगा, तीन और दो हो गया पाँच और एक क्या हो गया छः, तो कुल अनुपात कितना है छः। तो इसको क्या करेंगे, बहत्तर को छः से डिवाइड कर देंगे, तो क्या हो जाएगा दोस्तों, छः एक कम हो जाएगा छः, यहाँ पास एक बचा छः दूनी बारह। तो दोस्तों कुल एक अनुपात में कितना आ रहा है, बारह आ रहा है, ठीक है। तो हमें किसका अनुमान निकालना है, सी का मान निकालना है। तो क्या हो जाएगा, बारह तिया हो जाएगा छत्तीस, ठीक है। बारह तिया कितना हो जाएगा दोस्तों, छत्तीस वर्ष आ जाएगा, ठीक है। लेकिन छत्तीस वर्ष जो है इसका आंसर अब कौन कौन सा ऑप्शन में दिखाई दे रहा है, बी ऑप्शन में। तो लेकिन बी ऑप्शन जो है इसका सही आंसर नहीं है, क्योंकि हमें हम लोग कौन सा वर्ष का निकाले हैं दोस्तों, छः वर्ष पहले का निकाले हैं। और प्रश्न में क्या पूछा गया है, छः जो है सी का वर्तमान आयु निकालना है। तो छत्तीस में क्या कर देंगे, छः जोड़ देंगे, तो क्या हो जाएगा, ये बारह और ये एक, तो तीन और एक चार, तो ये क्या हो जाएगा, बयालीस वर्ष जो है उसका रियल मान होगा। बयालीस जो है कौन सा ऑप्शन में दिखाई दे रहा है, सी ऑप्शन में दिखाई दे रहा है। तो सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। दोस्तों अगर इसको प्रश्न में यही पूछता कि ए का मान बताइए, तो क्या होता दोस्तों, इसमें जो है हमारा आंसर आया है कितना, बारह। तो बारह में से क्या करते, फिर छः जोड़ देते, तो हमें किसका मान निकल जाता, ए का मान निकलता निकल जाता, ठीक है। तो बारह में क्या करते, दो का गुणा करके, मतलब बारह दूनी चौबीस, चौबीस में अगर छः जोड़ते तो क्या हो जाता, हमको ये बी का मान निकल जाता। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों इस तरीके का प्रश्न अगर पूछा जाएगा तो आप डेफिनेटली सही सही जल्दी ही बना लोगे। दोस्तों कुछ अभ्यर्थी थे जो मुझे पूछ रहे थे कि मैथमेटिक्स के लिए कौन सा बुक सजेशन करना चाहिए, सर सजेशन करके बताइए। तो दोस्तों मैं मेरे द्वारा रिफर किया जाता है दोस्तों अंकगणित शारदा प्रकाशन का, मैं इसी से ही पढ़ाता हूं दोस्तों। आप जो क्वेश्चन देखते हो इसी बुक से ही मैं पढ़ाता हूं, इसको समझाने की कोशिश करता हूं। दोस्तों अगर इसको आप मार्केट से परचेस करोगे तो ये आपको साढ़े चार सौ रुपये में मिलेगा, लेकिन अमेजोन से मेरे द्वारा दिए गए नीचे लिंक है, अगर आप वहाँ से क्लिक करके इसको परचेस करते हो तो दोस्तों आप मात्र इसको दो सौ साठ रुपये में खरीद सकते हो। तो आप इसको ज़रूर परचेस कीजिए और इसी से दोस्तों तैयारी कीजिए। आप अगर आप कोई भी कॉम्पिटिशन एग्जाम की तैयारी करते हो तो यहाँ से अगर डेफिनेटली क्वेश्चन जो है आता ही है। अगर आप इंग्लिश में इसको चाहते हो दोस्तों तो इसका जो आपको पड़ेगा तीन सौ दस रुपये में आप इसको जो है अमेजोन से आप ऑर्डर कर सकते हो, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों इस तरीके का जो प्रश्न इसमें से पूछा जाता है, मेरे द्वारा समझाया गया जो है क्वेश्चन है आपको समझ आता होगा। और इसी तरीके का वीडियो पाने के लिए अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, जरूर सब्सक्राइब करो, नोटिफिकेशन बेल आता है उसको भी ऑन कर ले। वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक ज़रूर कीजिए और शेयर कीजिए व्हाट्सअप ग्रुप में, फेसबुक ग्रुप में, इंस्टाग्राम में। तो मुझे दीजिए इजाज़त, मिलते हैं नए वीडियो में नए जानकारी के साथ। ऑल द बेस्ट, जय हिंद।